ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दर्या है और डूब कर जाना है आपने हमेशा सुना होगा कि इश्क में इंसान एक दूसरे की जान के लिए उतारू हो जाते है प्यार के लिए इंसानों के बीच मारपीट और बद्ला लेने की नजने कितनी खबरे आपने सुनी और पड़ी होगी लेकिन आज हम जन्वरों के लिए ट्राइंगल और उसको लेकर कोई मारपीट की एक खटना के बारे में बताने जा रहे है ये सुनकार आपको हैरागी हो रही होगी लेकिन ये सोना ने सच दरसल राजिस्थान के रंठम भॉर्ड नैशनल पार्क से दो बागो का अफस में लड़ता हुआ एक वीडियो काफी बारल हो रहा है IFS अधिकारी प्रवीन कास्वान के मुताबिक ये भाव T57 और T58 है कास्वान ने अपने ट्वीटर हैंटल पर ये वीडियो भी शेयर किया और इन दो भाईयों की लड़ाई को ग्रूद और हिंसक लड़ाई करार दिया रंठम बॉर गाइड्स के मुताबिक T57 बाग का नाम सिंग्थस है और T58 का नाम रॉकी है ये दोनों भाई है और जैस सिंग पूरा क्षेत्र की बागेश शर्मिला के बेटे है पहले आप ये पूरा वीडियो देखे वीडियो शेर करने के बाद कासवान ने अपने पॉल्वर्स को जानकारी दी कि दोनों भाग ती 49 नंबर की बागेश जिसका नाम दूर है के लिए लड़ रहे थी वीडियो में दिख रहा है कि दोनों भाग लड़ रहे हैं और उनके पीछे जाडियों में एक बागिन घड़ी है लेकिन लड़ाई बढ़ने के बाद बागिन वहां से भाग जाती कासवान ने ये भी बताया कि बागों की लड़ाई में जीत 37 तावंकी होती है उन्होंने ये भी कहा कि इस लड़ाई में कोई भी गंभीर रूप से खायल नहीं हुआ लेकिन दोनों भागों की इस लड़ाई का वीडियो अब सोशल मीडिया पर जुन कर वाइरल हो रहा है जानकारी के मताबेक रंठम भौर नेशनल पार्फ में बाग और बागिन का लिंग अनुपात और संतूलित है ऐसे में दो बागों का किसी बागिन के लिए लड़ना आप और स्वभाविक है इसके अलावा पार्प में नर बागों की संख्या भी रंधम भौर नेशनल पार्प की किशंदा से अधिक बढ़ गई है जानकारी के मुताबिक दोनों टाइगर भाईयों की इस लडाई से पहले भी इसी महिने की शुरुवात में एक टाइगर वर्चस्व की लडाई में अपनी जान गवा बैठा आपको बता दे कि रंधम भौर का दायरा सत्रसो वर किलोमेटर में फैला हुआ है जिसमें कुल 22 भाग भागी है इंडिया नियूस वाइरल की रिपो